सबसे पहले पालक उबाल लें, फिर उसको मिक्सी में पीस लें। फिर पनीर को टुकड़ों में काट लें। एक कढ़ाई में तेल गरम करें और पनीर को फ्राई कर लें। फिर कढ़ाई में तेल गरम करें, उसमें दो लाल मिर्च, तेज़पत्ता, अदरक लहसुन का पेस्ट, जीरा मिर्च डालकर भूनें। फिर उसमें प्याज डालकर उसे ब्राउन होने तक भूनें। फिर उसमें हल्दी, मिर्च मसाला, जीरा पाउडर और गरम मसाला डालकर उसे भूनें। उसको अच्छी तरह पकाने के लिए उसमें पानी डालकर थोड़ी देर तक भूनते रहें और फिर उसमें पालक डालकर उसको लाल होने तक भूनते रहें। पालक अच्छी तरह से भुन जाना चाहिए ताकि उसमें कड़वापन ना रहे। जब पालक अच्छी तरह से भुन जाए तो उसमें पानी ऐड कर दें और उसको अच्छी तरीके से पकाएँ। फिर पनीर के टुकड़े डालकर, नमक डालकर आप उसको ढक दें और हो गया आपका palak paneer तैयार।